नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी के अपने इस योटूब चैनल जिवन जीने की कला में आईए आज के इस एपिसोड के माध्यम से जानते हैं गायत्री मंत्र का सरल और गोपनी अर्थ हिंदी में वो भी खास आपके लिए ये प्रस्तुती है जो कि आप सभी को आवश पसंद आएगी तो प्रेम से बुलिए एक बार ओम भुर्भुस्व तत्सवितुर वरेणयम भर्गो देवस्यधी मही धियो योन प्रचोदयात अब एपिसोड को आगे बढ़ाते हैं समस्त धर्म ग्रंथों में गायत्री की महिमा एक स्वर से कही गई है समस्त रिशी मुन मुक्त कंठ से गायत्री का गुनगान करते हैं शास्त्रों में गायत्री की महिमा के पवित्र वणन मिलते हैं गायत्री मंत्र तीनो देव ब्रम्हा विष्णु और महेश का सार है गीता में भगवान ने स्वयम कहा है गायत्री छंद साम हम अर्थात गायत्री मंत्र मैं स्व वरेणियम भर्गो देवस्य धीमही धियो योन प्रचोदयात। ओम परम ब्रम्हा का अभिवाच्य शब्द है। भूह भूलोक को बोलते हैं। भूह अंतरिक्ष लोक को बोलते हैं। स्वह यानि कि स्वर्ग लोक। तह यानि कि परमात्मा अथवा ब्रम्हा। सवितु उपकि इश्वर अथवा स्रिष्टि करता वरेणियम मतलब पूजनिय भर्ग यानि की अज्ञान तथा पाप निवारक देवस्य यानि की यानि की ज्ञान स्वरूप भगवान का रूप और धीमही मतलब हम ध्यान करते हैं ध्यो यानि कि बुद्धी प्रग्या यो यानि जो न यानि कि हमें प्रचोदयात यानि कि प्रकाशित करें जिहां अर्थ हुआ हम इश्वर की महिमा का ध्यान करते हैं जिसने इस संसार को उत्पन किया है जो पूजनिय हैं जो ज्यान का भंडार हैं जो पापों तथा अज्य को दूर करने वाले हैं हमें प्रकाश दिखाएं और हमें सत्य पत्थ पर लेकर जाएं इसलिए यह मंत्र बोलने से हमें एनरजी और उर्जा मिलती है पोजेटिविटी मिलती है और सफलता मिलती है इसलिए शास्त्रों में कहा गया है कि जो लोग गायत्री मंत्र का जाप करते तो यहीं काम हमारे शास्तरों के द्वारा किया गया है इसलिए गायत्री मंत्र का जाप बहुत लापकारी होता है हमारे जीवन में हमें हर रोज इस मंत्र का जाप आवश्य करना चाहिए तो ये आज का एपिसोड रहा आप सभी के लिए कैसा लगा ये एपिसोड आप सभी अपनी प्रतिक्रिया आवश्य दें क्योंकि आपकी प्रतिक्रिया हमारे लिए जूड़ जाएं और बेल नोटिफिकेशन को ओन कर लें ताकि ऐसी अन्य नई जानकारी जब भी हम ले करके हैं नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले और एक रिक्वेस्ट है आप सभी से कि वीडियो को लाइक शेर एंड कमेंट आवश्य किया करें ताकि अन्य लोग